राजस्तान में चुनावों की तयारी जोरो पर है। स्कूटी के पीछे सवार होकर भले ही उन्होंने एक कारेकरम स्थल से अपनी गाड़ी तक की बहुत छोटी दूरी तै की। लेकिन उनका ये अंदास चर्चा का विशय बना हुआ है। फिलहाल राजे की स्कूटी सवारी का ये वीडियो अब सोशल मीडिया पर जम कर वाइरल होने लगा है। जिसकी तस्वीरे राजे ने अपने ओफिशल सोशल मीडिया हैंडल पर शेयर की। उन्होंने स्कूटी सवारी की एक तस्वीर के साथ पोस्ट शेयर की। उन्होंने बताया कि अर्पिता नाम की एक बच्ची ने मुझे उसकी स्कूटी पर बैट कर यात्रा करने का निवेधन किया, जो उन्हें हमारी बीजेपी सरकार द्वारा चलाई गई योजना के माध्यम से मिली थी। फिर भला मैं कैसे मना करती, मैंने बिटिया का मान रखने के लिए इसकूटी की सवारी की और वहां मौझूद सभी बच्चीयों को उजवल भविशे की शुप कामनाई दी। इस पोस्ट पर कई लोग तारिफों के पुल बांद रहे हैं तो कुछ चुनावों से जोड़ रहे हैं। इन्हीं पोस्ट पर एक यूजर ने कमेंट करते हुए लिखा चुनाव है इसलिए ऐसा किया। वरना चार साल से हम यानी जनता यहीं थी और हमारे यातायात साधन भी। वहीं दूसरे यूजर ने कहा चुनाव आया तो नाटक तो करना पड़ेगा। कम से कम यातायात के नियमों का पालन तो कर लेती हेलमेट कहा है। दूसरे यूजर ने कहा क्या नेताओं को बिना हेलमेट चलने की परमीशन है नहीं तो इन मैडम का चालान काटो। इन ही के साथ वीडियो शोशल मीडिया पर चाया हुआ है और यूजर पूरू सीम साहिब की चुटकी लेते नजर आ रहे हैं।